Good morning everyone, और आज है हमारा डे 2 शिमला में। एंड आज हम जा रहे हैं Narkanda एंड कुफरी विज़िट करने। इनफैक्ट Narkanda ही जा रहे हैं हाटू पीक तक, वहाँ पे स्नो देखनी है। एंड मैं आपको उससे पहले दिखा दूँ हमारे होटल की बालकनी का व्यू। ये पूरा शिमला सिटी दिख रही है और वो मॉल रोड है, वो जाखू टेम्पल है, हनुमान जी का छोटा सा पार्ट दिख रहा है अभी भी। So it's a very good property. I will send the link in the description box. So आप भी इसको बुक कर सकते हैं whenever you are planning in Shimla, because it is very nearby to Mall Road. I think हमें हार्डली 10 to 15 minutes लगता है टैक्सी से मॉल रोड जाने में। So it's a good property, 4 star hotel, so you can book it and decent price also. So I will send the link in the description box. चलिए अभी चलते हैं ब्रेकफास्ट करने के लिए और उसके बाद निकलते हैं Narkanda के लिए।
सो इस प्रॉपर्टी को मैं आउट ऑफ 5 अगर आप पूछेंगे तो 4.5 रेटिंग देना चाहूँगी, because यहाँ पे मुझे सब कुछ बहुत ही अच्छा लगा था। Staff was very polite, very cooperative, खाना बहुत अच्छा था, अरेंजमेंट बहुत अच्छे थे एंड काफ़ी स्मूथली हमारा स्टे रहा था। सो अभी आप देख सकते हैं यहाँ पे ब्रेकफास्ट ऑप्शन भी बहुत सारे थे। सो हम यहाँ पे अभी ब्रेकफास्ट करते हैं और फिर उसके बाद हम निकलते हैं अपने आगे के ट्रिप के लिए।
सो we are ready और बस अब हम लोग निकल रहे हैं Narkanda हाटू पीक के लिए। वो हमारी टैक्सी है। सो हमने यहाँ से करी है सेडान, जो कि हमें लेकर जाएगी और वापस हमें छोड़ेगी बस स्टॉप तक शिमला में। और इसका प्राइस है टोटल 5000 रुपीज़। इसमें 4x4 का मतलब, क्योंकि हाटू पीक पे बहुत ज़्यादा स्नो है तो वहाँ पे सेडान नहीं जा सकती, वहाँ पे हमें लेना है 4x4 vehicle, जिसके चार्जेस इसी 5000 में इंक्लूडेड हैं। और नॉर्मली अगर आप सेडान से जाते हैं सिर्फ और आपको 4x4 की ज़रूरत नहीं पड़ती है तो 3000 चार्जेस हैं। 2000 एक्स्ट्रा इसलिए लग रहे हैं क्योंकि हमें वहाँ से 4x4 लेनी पड़ेगी। So these are the standard prices, क्योंकि हमने 2-4 टैक्सी वालों से यहाँ पे पता ऑलरेडी कर लिया था। सो बस अभी मैं अपनी फ्रेंड का वेट कर रही हूँ एंड हम अभी निकलने वाले हैं। 9 बज रहा है, नहीं 9:15 हो रहा है अभी। और उम्मीद है यहाँ से 3 घंटे का तो रास्ता है हाटू पीक तक का। तो उम्मीद है कि हम 1-2 बजे तक वहाँ पहुँच जाएंगे और 1-2 घंटा वहाँ पे स्पेंड करके फिर हम वापस निकलेंगे, क्योंकि शाम की हमारी है वॉल्वो।
शिमला से Narkanda के रास्ते बहुत ही ज़्यादा ब्यूटीफुल हैं। रास्ते में आप कुफरी भी पास करते हैं, जहाँ पे आपको अगर आप स्नोफॉल के टाइम पे जा रहे हैं तो अच्छी खासी स्नो देखने को मिल सकती है। सो अभी हम ये रास्ते इंजॉय करते हुए जा रहे हैं TanijubbalLake, जो कि Narkanda से भी 12 किलोमीटर आगे है।
ऊपर हो जाएगा हाटू पीक के लिए और आगे को तानी जुबल के लिए।
Okay, so Narkanda market से थोड़ा सा आगे निकल के ये गेट आ रहा है। यस, इस गेट से दो रास्ते कट रहे हैं, है ना भैया? जो राइट हैंड साइड जा रहा है वो तानी झील जा रहा है, और जो सीधे जा रहा है वो आपका हाटू माता टेम्पल के लिए जा रहा है। सो अभी पहले हम जा रहे हैं TanijubbalLake. तो ये है TanijubbalLake का स्टार्टिंग पॉइंट। हम पहुँचे हैं, it's 12 o'clock और हम निकले थे वहाँ से 9:30, तो लगभग हमको 2 घंटे लगे यहाँ पहुँचने में। यहाँ पे बस एक ही ये खाने का स्टॉल दिख रहा है, बाकी तो यहाँ बहुत खाली खाली सा है। It's a very peaceful place. So ये है TanijubbalLake, जो कि एक आर्टिफिशियल लेक है और इसके चारों तरफ सराउंडिंग्स हैं। ये नाग देवता जी का टेम्पल भी है यहाँ पे, I think वो है नाग देवता का टेम्पल। और यहाँ पे आप देख सकते हो कोई भी नहीं है, हार्डली 1-2 लोग हैं। और खाने पीने का बस एक काउंटर बना हुआ है। ये पड़ता है Narkanda से 12 किलोमीटर्स आगे ये लेक। और थोड़ी थोड़ी सी स्नो यहाँ पे आप देख सकते हो है। और प्रॉपर अगर स्नोफॉल होता है तो यहाँ पे पूरा चारों तरफ आपको स्नो ही स्नो दिखती है, तो आप यहाँ पे रास्ते में भी आपको स्नो दिखेगी। चलिए एक राउंड लेते हैं, फिर आपको दिखाते हैं यहाँ पे क्या क्या है। और यहाँ से आपको किन्नौर कैलाश की रेंजेस भी देखने को मिलती है। ओ वाह, oh my god, this is slippery. वो देखिए वहाँ पे हिमालयन रेंजेस दिख रही हैं आपको। यहाँ पे नाग देवता का टेम्पल है, वो है नाग देवता का टेम्पल I think so. अच्छी सी धूप हो रही है और ये चारों तरफ देवदार के पेड़ हैं इस लेक के सराउंडिंग में। अच्छा पिकनिक स्पॉट है ये, और ज़्यादा फेमस भी नहीं है तो यहाँ लोग कम ही आते हैं। आपको हमेशा यहाँ पे ऐसी शांति देखने को मिलेगी।
वाह, थोड़ी देर बैठूंगी मैं यहाँ पे, फिर निकलेंगे हाटू के लिए। यहाँ बैठने की जगह तो बनी है। सो हमारा TanijubbalLake पे काम हो गया है, बहुत सारी फ़ोटोज़ क्लिक कर ली है, वीडियोस बना ली है इतनी सारी बर्फ़ में। वो देखो अभी भी काफ़ी लोग कर रहे हैं फ़ोटो सेशन एंड काफ़ी अच्छी जगह है। मैं दोबारा आना चाहूँगी क्योंकि यहाँ पे एक जंगल में ट्रैक भी जा रहा है स्मॉल सा, तो मैं ये सब देखना चाहूँगी जंगल के बीच में। Next time whenever I plan Shimla I will come to Tani Jubbal Lake again. इस लेक को और भी ज़्यादा सुंदर बना रहा है ये रेड कलर का नाग देवता का टेम्पल, जो कि अभी ओपन भी है। सो हम जल्दी से हाथ जोड़ लेंगे। सो ये है एक गेट सा आता है जहाँ से हाटू पीक के लिए रास्ता जा रहा है और यहाँ पे TanijubbalLake के लिए जाता है। अभी मैं जा रही हूँ पता करने की हाटू पीक के लिए टैक्सी जा रही है यहाँ से या नहीं, क्योंकि हमारे ड्राइवर भैया बोल रहे हैं कि रास्ता बंद है, सो कार्स नहीं जा रही हैं।
इनके बाद चल जाओ।
हाटू पीक जाना है पैदल, नहीं टैक्सी।
जाना पड़ेगा मैम, टैक्सी नहीं जाएगी, रास्ता बंद, कोई भी टैक्सी नहीं जाएगी यहाँ से, कोई भी गाड़ी नहीं जाएगी, पैदल ही है क्योंकि बर्फ़ काफ़ी स्नोफॉल हुआ है।
रास्ता बंद है, कोई टैक्सी नहीं जा रही। अच्छा, कितना दूर है पैदल?
पैदल 6 किलोमीटर है,
6 किलोमीटर है।
6 किलोमीटर है, चढ़ना थोड़ा सा टफ है, टफ है जी, क्योंकि बर्फ़ में चलना, रेत पे चलना बराबर होता है और मुश्किल है।
टफ है साइड में। हाँ अच्छा ओके। तो ये रास्ता गया है ना ऊपर से।
हाँ ये जो, हाँ ये जो ऊपर लोग जा रहे हैं ये स्नो मैडम क्या है, ये स्टीप रास्ता है काफ़ी ना, तो जब बर्फ़ जम जाती है तो स्लिपरी बहुत हो जाता है और सिंगल वे रास्ता है ये, तो फिर जो है गाड़ी का एक्सीडेंट होने के चांसेस ज़्यादा रहते हैं, इस वजह से ये बंद है।
क्या हो गया रास्ते में बंद? इतना तो स्नोफॉल भी नहीं हुआ है। अच्छा ओके, हाँ हाँ हाँ
अब हमारी 4x4 चलती थी लेकिन वो भी नहीं चल पा रही है अभी तक।
ठीक है। वहाँ मैंने मार्केट।
सो अनफॉर्चुनेटली जैसा कि अभी आपने देखा, हम हाटू पीक नहीं जा पाते हैं because बहुत ज़्यादा स्नोफॉल होने की वजह से रास्ता स्लिपरी हो जाता है और 4x4 तक नहीं जा पा रही थी। दूसरा ऑप्शन था कि हम 6 किलोमीटर का ट्रैक करके पैदल चले जाते, बट लेकिन उसके लिए हमारे पास टाइम नहीं था क्योंकि ऑलरेडी 2 बज रहे थे और शाम को 7 बजे की हमारी बस थी। और सेकंड ऑप्शन ये बचता था हमारे पास कि ये जो भैया हमें Snow activities बता रहे थे, हम वो Snow activities करते। तो Snow activities तो हम करते हैं बट लेकिन हम यहाँ नहीं करते because यहाँ पे स्नो थोड़ी कम होती है। हमारे ड्राइवर वाले भैया, जो ड्राइवर भैया होते हैं, वो हमें बताते कि आगे सैदपुर विलेज में बहुत ज़्यादा स्नोफॉल हुआ है, तो वहाँ पे अगर हम Snow activities करेंगे तो हमें ज़्यादा मज़ा आएगा।
जो भैया वगैरह आगे गए थे, वो साइड सीन करके आगे है।
हाँ
ठीक है मैम, स्नो ट्रैक है मैम, साइड सीन वगैरह सब कुछ दिखा के लाएंगे लड़के आपको।
हाँ हाँ, इग्लू भी है।
ठीक है भैया जी। इग्लू अभी नहीं बना मैम, बन
सो हमने स्नो एक्टिविटी करने का फैसला लिया है और यहाँ पे ड्रेस पे डिस्कशन चल रहा है कौन सी ड्रेस पहननी है। इतनी सारी ड्रेसेस में मुझे तो कोई भी फिट नहीं आ रही। अभी देखती हूँ, अगर मुझे ड्रेस नहीं मिली तो मैं स्नो एक्टिविटी नहीं करूँगी, मेरी फ्रेंड करेंगी बस। I think अकेले। पहले मैगी खा लेते हैं, बट उससे पहले भैया स्टूल लगा दीजिए यहाँ पे, वरना वहीं चलते हैं, यहाँ खा नहीं पाएंगे। इतनी भूख लगी है मुझे कि मैंने एक मैगी फिनिश कर ली और अभी एक और ऑर्डर करी है।
73% 73 ग्राउंड 72 मिली।
और पहाड़ों में आके पहाड़ों वाली मैगी नहीं खाई तो फिर क्या ही खाया। सो फाइनली इतना डिस्कशन के बाद मुझे मेरी साइज़ की एक आउटफिट मिली है और काफ़ी अच्छा कलर मिल गया है। तो अब हम जा रहे हैं एक्टिविटीज़ करने ऊपर, Snow activities. हमने 4-5 एक्टिविटीज़ ले ली हैं जिसमें हम स्कीइंग करेंगे, जिप लाइनिंग करेंगे और स्लेज करेंगे और एक थार में हमें स्नो ट्रैक के लिए भी लेके जाएंगे। सो ये सब चीज़ें हैं, चलो आपको दिखाते हैं ऊपर।
नेटवर्क
ऊपर नेटवर्क भी है, अरे वाह। हाँ, पहली बार कर रही हूँ मैं Snow activities. और हाटू पीक का प्लान तो बन नहीं पाया, तो टाइम जो बचा था उसमें हम कर रहे हैं, बाई चांस रैंडम प्लान बना है। सही स्कीइंग हो रही है यहाँ पे, अच्छी खासी स्नो है भैया, मिनी कश्मीर।
ये डंडी
कहते हैं random plans are the best and मेरे लिए तो ये बेस्ट था, क्योंकि मैंने कभी सोचा नहीं था कि मैं Snow activities करूंगी because मुझे बहुत डर लगता है एक्टिविटीज़ वगैरह करने में। But I finally tried it and it was the best decision of my life.
Next zip line. Zip lining करके तो मज़ा ही आ गया। मेरा फर्स्ट टाइम था and I was so scared, but इतनी लंबी जिप लाइन मैंने फर्स्ट टाइम कर ली। ओह गॉड, मैंने बीच में हाथ भी छोड़ा, मैं आपको वीडियो में भी डालूंगी। और अब जा रहे हैं, नेक्स्ट है स्कीइंग हमारा। सो स्कीइंग के लिए ये स्कीइंग वाली जगह और ये स्कीइंग बूट्स हैं, स्केटिंग रिंक, ये पहनना है भी मुझे यहाँ बैठ के। हाँ, एक्साइटेड। चलिए भैया,
11% है।
शूज़ पहन के तो चला भी नहीं जा रहा है।
कैमरा ठीक था यार।
मैं नहीं कर पाऊंगी, मुझे लग रहा है मैं खड़ी रहूंगी।
Out of all the snow activities, skiing was the toughest one. Really मुझसे बिल्कुल भी नहीं हुआ, बट एक दो बार मैंने शायद भैया लोगों को पकड़ के स्लाइड किया था, but it was way too difficult than I imagined.
So guys, ये मैंने पहने, इसको क्या बोलते हैं, स्कीइंग बूट्स, हाँ स्केट्स, हाँ।
स्किंग स्किंग स्किंग। हाँ।
और मुझे वहाँ से यहाँ तक ये लकी भैया खींच कर लाए, वरना मैं बिल्कुल नहीं चल पा रही हूँ इसमें। और I don't think so कि I will be able to do it, but आप अगर आए तो ये ज़रूर ट्राई करें क्योंकि बहुत अच्छा है, एक्साइटिंग सा है कुछ, बट मुझे डर लग रहा है। सो ये एक्टिविटी मैं नहीं कर पा रही हूँ। Let me see my friend is able to do it और not, but मज़ा बहुत आ रहा है। देखिए बहुत मुश्किल है, ये बहुत बड़े बड़े शूज़ है भाई। <laughs> ये है लकी भैया हमारे, जिन्होंने मुझे वहाँ से यहाँ तक ड्रैग करके लाए हैं। अभी नेक्स्ट हम जा रहे हैं थार में स्नो ड्राइव करने, जो नीचे से मिलेगी हमें, और उसके बाद हमें फटाफट भागना है क्योंकि 8:30 की हमारी बस है और अभी 4:30 हो रहा है। तो we are taking a risk a big time, but करने वाले हैं हम लोग थार वाली सवारी भी। सो ये है इको कैंपिंग सिद्धपुर Narkanda में, शॉप नंबर 99, जहाँ से हमने ये Snow activities करी है। तो अगर आप कभी आएँ तो यहाँ पे आप कांटेक्ट कर सकते हैं, इनका नंबर ये है, ठीक है। ओके, अभी हम थार का वेट कर रहे हैं और थार आ जाएगी, फिर हम थार के लिए। सो यहाँ पे अभी हमें पता लगा है सिद्धपुर में कैंपिंग भी होती है। ये जो जहाँ पे स्नो है, जहाँ पे हमने एक्टिविटीज़ करी है। कपिल जी आप बताइए यहाँ पे कैंपिंग में क्या होता है? सो यहाँ पे कैंपिंग भी होती है जी। कैंपिंग में क्या क्या कर रहे हैं आप?
मैम देखो कैंपिंग में हमारा डिनर रहता है, ब्रेकफास्ट रहता है, ठीक है, बॉन फायर रहेगा, डीजे रहेगा, ठीक है, प्रॉपर आपको गाइड करेंगे मैम, जैसा कि आना बोलते हैं, लड़के साथ रहेंगे रात को आपके, ठीक है, कुछ ऐसा भी नहीं, भालू भूलू कुछ भी नहीं होता है मैम, सब कुछ सही से रहता है।
हाँ हाँ, अच्छा, हाँ हाँ। और कोई ट्रैक भी है यहाँ पे?
ट्रैक हाटू पी का ट्रैक होता है मैम यहाँ से।
अच्छा, तो आप उसी कैंपिंग में हाटू पिक ट्रैक कराते हैं?
हाँ जी मैम, मॉर्निंग में होगा मैम, 7-8 बजे निकलेंगे मैम।
ओके, मॉर्निंग में। अच्छा ठीक है, ठीक है। सो यहाँ पे आप कैंपिंग करना चाहें तो इनको कांटेक्ट कर सकते हैं, 99 एडवेंचर्स। कैंपिंग देखिए इतनी बर्फ़ में भी हो रही है, मतलब हर सीज़न में ये कैंपिंग कराते हैं।
वही बोल रहा हूँ, यही बात बता रहा था मैं आपको अभी कि भाई 8 लड़की आई थी।
वाओ वाओ यार, कलरफुल है यार।
हाँ, 8 लड़की आई थी, ऊपर से रात को स्नोफॉल हो गई।
ये ट्रैक हो रहा है मैम।
अच्छा, स्नोफॉल भी हुई?
हाँ, स्नोफॉल हुई तो सुबह पैक।
कब, किस 5 तारीख को, 6 तारीख को, 1 तारीख को कि 5 तारीख को?
क्या चीज़?
दो ही बार तो बर्फ गिरी है पिछले साल की बात।
नहीं, ये पिछले साल की बात है। हाँ।
अच्छा, तो भाई हर सीज़न में कैंपिंग होती है यहाँ पे।
तो बर्फ पड़ गई तो उनको।
तो जी अभी हम लोग थार में बैठ गए हैं, पीछे से सनरूफ भी है। और ओके बाय। <laughs> अब हम जा रहे हैं स्नो राइड के लिए। हाँ भैया, कितने मिनट की राइड होगी ये? और आपका नाम क्या है पहले तो?
ये आना जाना, मेरा नाम टोनी, आना जाना लगभग 20 से 25 मिनट।
आप टोनी? हाँ हाँ,
यहाँ से जाए
20 मिनट में करा दीजिए, हमारी बस की छूट जाएगी, फिर थोड़ा जल्दी है हमें।
तो यहाँ से जाएंगे हम 2 से 2.5 किलोमीटर आगे।
और ये हम जा रहे हैं। हाँ जी, 2 से 2.5 किलोमीटर।
वहाँ से मैं आपको दिखाऊंगा किन्नर की लाश, ठीक है, और श्रीखंड महादेव और कोरेक बॉर्डर विजिबल है अभी, यस, और कोरेक बॉर्डर जो चाइना वाला बॉर्डर वो भी वहाँ से दिखेगा।
हाँ, वाओ, हाँ विजिबल है अभी, है ना? हाँ।
जगह आएगी ना वहाँ पे रोक देना, मैं उतर के फोटो खिंचवाएंगे।
मैं भी सनरूफ के ऊपर आ चुकी हूँ अभी, और हम लोग हैं इस टाइम थार में।
ओह गॉड, अरे बहुत ठंड है यार, बहुत ठंड है। सेकंड, वो जो सामने आप देख रहे हो वो हाटू पीक है, जिस पहाड़ी पे कुछ भी नहीं है, लास्ट में, सबसे लास्ट में वो हाटू पीक है। ओके, नहीं आ रहा आपको वीडियो, नहीं आ रहा, पास से नहीं आ रहा अपने आप। अभी हम कर रहे हैं ऑफ रोडिंग थार में और बहुत मज़ा आ रहा है। यहाँ आगे स्नो ही स्नो है और बेटा हम कैप लाना भूल गए हैं, बहुत ठंड लग रही है, बीमार ना पड़ जाए यार। My lips are freezing. ये देखिए कितनी बर्फ है यहाँ पे। जी अभी हम स्टॉप पे आ चुके हैं। हाँ जी भैया, क्या है ये सामने?
तो जो ये सामने वाला एरिया है ये है हिमालयन पर्वत सारा।
हाँ हाँ
तो जो वो वाली साइड है, बैक साइड, उस साइड, इस साइड आता है अपना श्रीखंड महादेव, सुना होगा वो।
हाँ हाँ, श्रीखंड महादेव, हाँ ओके,
और जो सामने वाली पहाड़ी है ना, इसी में ही है किन्नर शिला। और जो ये बिल्कुल पेड़ों के पीछे वाली पहाड़ी है, इसमें जो फॉरेक है ना, चाइना के साथ जो हमारा बॉर्डर लगता है, तो वो वाला एरिया इसके बिल्कुल, जब यहाँ से 250 किलोमीटर है फॉरेक, फॉरेक से 18 किलोमीटर आगे जाके गांव है, वहाँ से 10 किलोमीटर आगे फॉरेक बॉर्डर है।
हाँ ओके, हाँ
और इस ये किन्नर से है।
ओके
और ये वाला सारा जो आपको ये गांव दिख रहे हैं ना, गांव के जो छोटे छोटे पेड़ दिख रहे होंगे, ये सारे एप्पल प्लांटेड है, apple and cherry,
ओके, हाँ हाँ, एप्पल के हैं, apple plants है, चेरी भी है। ओके नाइस, बहुत खूबसूरत जगह है।
ये सारा। भाई इस जगह को बोलते हैं सितपुर और इसको बोलते हैं दोड़ा नाला, दोड़ा नाला।
इस जगह को क्या बोलते हैं? दोड़ा, दोड़ा नाला।
और जो ये आपको एरिया दिख रहा है ना, मतलब जो खाई।
हाँ नहीं नहीं, वन से ले लो वो बहुत। अभी हम लोग यहाँ पे एक पॉइंट है, रुक करके बस फोटोज़ क्लिक कर रहे हैं, फिर हम यहाँ से वापस जाएंगे और फिर सीधा हमारा दिल्ली की बस पकड़ेंगे। बहुत मज़ा आ रहा है गाइस, यहाँ पे बहुत सुंदर है। ये थार भी बहुत सुंदर है, इसके साथ तो पिक्चर्स लेने में। बस अब हम वापस निकल रहे हैं शिमला बाईपास के लिए। एंड I think मैं इस ब्लॉग को यहीं पे एंड करूँगी और Snow activities के लिए मैं आपको डिस्क्रिप्शन में डाल दूँगी सारी डिटेल्स, तो आप उनसे बुक कर सकते हैं। एंड अब मिलते हैं किसी और नई लोकेशन पे विथ न्यू ब्लॉग। तब तक के लिए tata, bye bye, see you, and please do subscribe to my channel.
Plus X के साथ अपनी smart kitchen की शुरुआत करें।